एक से बढ़कर एक आयुर्वेदिक औषधियां धरती पर भरी पड़ी हैं। न जानने के कारण कहीं ये औषधियां घर का शोभा बढ़ाती हैं तो कहीं जंगल झाड़ के रूप में पड़ी रहती हैं। आज हम एक ऐसी औषधि के बारे में बात करेंगे जो बिल्कुल अपने नाम के आधार पर काम करती है। जी हाँ, गुड़मार। गुड़ के मिठास को जो मार दे उसी को Gudmar Aushadhi कहते हैं। यह औषधि शुगर, BP, snake bite, मोटापा, liver, PCOD और त्वचा जैसी कई गंभीर बीमारियों में बेहद लाभकारी सिद्ध होती है।
मैं डॉक्टर प्रियंका सिंह हूँ, राजकीय आयुर्वेद चिकित्सा राजकीय आयुर्वेद चिकित्सालय नगर बलिया में चिकित्सा अधिकारी के पद पे कार्यरत हूँ। गुड़मार जो है ये बरसों से हमारे इंडिया में यूज़ होता आ रहा है शुगर कंट्रोल करने के लिए। वैसे मलेरिया, snake bite में भी इसका यूज़ होता है। गुड़मार के पत्तों को या तो उसका रस निकाल के पी ले, पीने से शुगर में फ़ायदा होता है, या फिर इसका काढ़ा या चूर्ण बना लीजिए सुखाकर, उससे भी इसमें बहुत लाभ मिलता है। दूसरी चीज़ क्या है कि जो लड़कियों में आजकल PCOD की समस्या है उसमें भी इसका बहुत अच्छा रोल है। वेट लॉस कराता है बहुत अच्छा। जो कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम जिनको है, BP की प्रॉब्लम है, वो यूज़ कर सकते हैं इसके पत्ते के स्वरस को। और पुराने ज़माने में इसका मलेरिया और snake bite में भी इसका यूज़ होता था। जिसको skin की प्रॉब्लम है उस नारियल के तेल में इसके पत्ते के चूर्ण को मिला के लगाने से भी लाभ मिलता है। और ये हेल्दी है, liver को भी हेल्दी रखता है।
कुछ साइड इफेक्ट भी है।
हाँ, अगर बहुत ज़्यादा प्रयोग करेंगे तो शरीर में कपकपी होने लगती है, बेचैनी होगी, कमज़ोरी होगी या चक्कर भी आ सकता है।
Local18 के लिए बलिया से सनंदन उपाध्याय की रिपोर्ट।